नमस्कार मित्रों, तो आज हम बात करेंगे डायमंड बिजनेस के बारे में। यहाँ पे आप देख सकते हैं हम डायमंड है उसका मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं। अभी गुजरात है ना, वो अराउंड 92 और 95 परसेंटेज टोटली डायमंड है वो मैन्युफैक्चरिंग करता है और पूरे वर्ल्ड को प्रोवाइड करता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि गुजरात है वो डायमंड का हब है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो डायमंड प्रोसेस हो रहा है या फिर उसमें फेसेट लग रहे हैं वो 56 फेसेट लग रहे हैं। डायमंड में तलिए, पेल, मथेड़े जो भी आते हैं, यानी उसको हम कहते हैं पेविलियन कहते हैं, गर्डल कहते हैं, क्यूलेट कहते हैं, वो सारी की सारी प्रोसेस यहाँ पे डायमंड पे होती है। और यहाँ से डायमंड है उसको शेप दिया जाता है, ढांचा दिया जाता है, उसमें फेसेट लगाया जाता है और उसके बाद इसका मैन्युफैक्चरिंग होके उसका सेलिंग किया जाता है। लेकिन हमारे पास जो भी रफ डायमंड स्टोन्स आता है उस पर हमें टेक्निकल प्रोसेस भी अभी करनी रहती है, क्योंकि डायमंड है वो काफ़ी कॉस्टली है। उसमें हमें जितनी भी प्रोसेस करनी है उसमें हमें वेट ज़्यादा लेना है, उसमें जो इम्प्योरिटीज़ है उसको सेट करना है, साइड इम्प्योरिटीज़ रखनी है और डायमंड है वो हो सके उतना ज़्यादा खींच के उसमें अच्छी क्लैरिटी बिठानी है। वो हमारा अल्टीमेट गोल होना चाहिए, जो यहाँ पे हमें टेक्नोलॉजी है वो ही प्रोवाइड कर सकती है। यहाँ पे जो आप टेक्नोलॉजी देख रहे हैं उसे हम कहते हैं सरिन मशीन। अब ये सरिन मशीन में क्या होता है, डायमंड है उसमें सबसे पहले हम वाइटनर लगाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं हम कैसे वाइटनर लगा रहे हैं। डायमंड में वाइटनर लगाने के बाद उसको हम स्टेज में रखते हैं और उसमें हम फोर पी की साइन लगाते हैं। फोर पी की साइन लगाने के बाद ये डायमंड है उसमें हम जो रो शेप कहते हैं पॉलिश डायमंड का, वो रो शेप बनता है, यानी कि टॉप भमोड़ा हम कहते हैं, तो वैसा शेप वो ये मशीन हमें देता है। लेकिन सरिन मशीन में सिर्फ उसका प्लानिंग होता है और उसके बाद फोर पी मशीन में हमने जो भी तीन साइन लगाई है, जो टेबल, क्यूलेट और हम कह सकते हैं गर्डल की, उस साइन पे प्रोसेस होके उसका शेप है वो फोर पी मशीन में बन जाएगा। तो यहाँ पे आप सरिन मशीन देख रहे हैं, हमने स्टेज पे डायमंड रखा। यहाँ पे आप देख सकते हैं वैक्यूम वहाँ पे नीचे रहता है, तो डायमंड है वो जितनी पोजीशन पे जहाँ पे हमें सेट करना है वहाँ पे हम सेट कर सकते हैं। अगर इसमें वैक्यूम नहीं आता है तो उसके वैक्यूम के लिए हमें जगह करनी रहती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं तो वैक्यूम है वो इजीली नीचे से पंप हमारे पास रहता है जो कवर अप कर सकता है और डायमंड है इस स्टेज पे हम रख सकते हैं। सामने आप देख सकते हैं वो कैमरा है, इसका लेंस है। जो कैमरा लेंस हम जो यूज़ करते हैं वो zero one two three use कर सकते हैं अपने हिसाब से, कौन सा लेंस आपको यूज़ करना है, डायमंड की साइज़ है वो कितनी है, तो उस पर हमें डिपेंड करता है कौन सा लेंस लेना है और सरिन मशीन है वो कैसे वर्क करना है। अभी हमने स्टेज में रख दिया, उसके बाद उसकी सबसे पहले प्रोसेस होती है मैपिंग की। मैपिंग की प्रोसेस होने के बाद उस पर हम मार्किंग की प्रोसेस करते हैं और मार्किंग की प्रोसेस होने के बाद उसमें जितने भी मार्किंग हमें करवानी है डायमंड पे वो इवेंचुअली कंप्लीट होने के बाद हमारे पास डायमंड है वो फाइनली हमें मिलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फोर पी मशीन है जिसमें ढांचा है वो बनता है, जितना डायमंड का शेप जैसा होता है वो शेप यहाँ पे जनरेट होता है। और उसके बाद हमने जो आगे प्रोसेस देखी उसकी मैन्युफैक्चरिंग की प्रोसेस वो यहाँ पे होती है। तो डायमंड है वो ऐसे मैन्युफैक्चरिंग होता है जो उसकी प्रोसेस है वो स्टेप बाय स्टेप होती है और उसके बाद ये डायमंड है वो हम ज्वेलरी में फिक्स करते हैं और उसके बाद आप जो ज्वेलरी पहनते हैं वो ऐसे यहाँ से डायमंड मैन्युफैक्चरिंग होके आती है। यहाँ पे जितने भी ये बंदे हैं वो काफ़ी स्किल्ड बेस है, उसके पास इतनी स्किल है डायमंड को कैसे फेसेट दिया जाता है, कैसे उस पर भैया फेसेट है वो अच्छा ले सकते हैं, उसकी क्यूलेट है वो कैसे हम अच्छी मिडल में रख सकते हैं, गर्डल है वो कितनी पतली रखनी है, वो इन लोगों को सब पता होता है और उसके बाद उसका मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। हमारे पास जो डायमंड आते हैं वो आप यहाँ पे जो देख रहे हैं वैसे बेसिक शेप के आते हैं जिसमें हम इम्प्योरिटीज़ है वो ही सिर्फ रिमूव करते हैं, लेकिन इसमें जो वेट है वो भी हमें मेंटली डिसाइड करना रहता है कि इसमें से हम भैया ये डायमंड है हमने परचेस तो कर लिया, मान लीजिए इसकी प्राइस वैल्यूएशन फिफ्टीन थाउजेंड पर कैरेट है, यानी पंद्रह हज़ार इसके पर कैरेट डायमंड के प्राइस हमने पे किए हैं और उसके बाद इसमें मैन्युफैक्चरिंग जो होता है तो उसमें हमें काफ़ी अच्छी तरह से उसकी कैलकुलेशन करके अच्छा वेटेज लेके ही उसकी मैन्युफैक्चरिंग करनी रहती है। क्योंकि अगर मान लीजिए ये डायमंड है उसमें आपने कैलकुलेशन अपने हिसाब से अच्छी नहीं बिठाई, उस पर जो प्रोसेस होनी चाहिए वो प्रोसेस आपने नहीं की, तो इसमें काफ़ी बड़ा नुकसान हो सकता है। इसीलिए डायमंड जब आप खरीदने जाए या फिर आप उसका असॉर्टमेंट करते हैं तो काफ़ी अच्छी तरह से उसका असॉर्टमेंट होना चाहिए, क्योंकि असॉर्टमेंट है वो सबसे पहले रफ डायमंड बाइंग की प्रोसेस है। अभी आप रफ डायमंड बाइंग करेंगे, कैसे बाइंग कर सकते हैं वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, लेकिन जो असॉर्टमेंट है वो हमें परफेक्ट ही सीखना है और उसके बाद डायमंड है उसका मैन्युफैक्चरिंग लाइन में हमें आगे बढ़ना है।